हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Chemical Properties of Nonmetal और लास्ट में इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे। बने रहिए, विश्वास करिए मेरा, आपको सारा चीज़ें क्लियर समझ में आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट देखते हैं, Nonmetals have a tendency to receive यानी gain electron to form anions. Means मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे ये एलिमेंट नॉन मेटल है क्लोरीन, ये electron एक electron गेन करके एक माइनस चार्ज में क्रिएट हुआ है, मतलब एनायन में क्रिएट हुआ है। अब आपको पता है कि जो भी एलिमेंट electron गेन करता है वो निगेटिव चार्ज फॉर्म करता है। जैसे कोई electron लॉस करता है electron का, उस पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट होता है, ये पहले से आप जान रहे हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन एलिमेंट का, ये दो electron को गेन करके ऑक्सीजन पे टू माइनस चार्ज क्रिएट होगा, यानी जितना electron वो गेन करेगा उतना माइनस चार्ज क्रिएट होगा, उतना एनायन क्रिएट होगा। यानी Nonmetals का ये टेंडेंसी होता है कि electron को गेन करेगा। ये चीज़ें आपको क्लियर समझ में आया। अब आगे बढ़ रहे हैं, Nonmetals react with Oxygen to produce acidic oxide. ये आपको पता है कि कार्बन नॉन मेटल है, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके सी ओ टू गैस बनाया है। अब यहाँ पे ये सी ओ टू गैस किस नेचर का होगा, तो ये नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है, एसिडिक नेचर का होगा, ये आपको पता है। यानी आपने देखा जैसे मेटल का ऑक्साइड ऑक्सीजन से रिएक्ट करके, मेटल का ऑक्साइड ऑक्सीजन से रिएक्ट करके मेटालिक ऑक्साइड बनाता था, जो कि वो बेसिक नेचर का होता था। जस्ट उल्टा समझेंगे, यहाँ पे नॉन मेटल का ऑक्साइड, अगर जैसे सल्फर नॉन मेटल है, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके सल्फर डाइऑक्साइड बनाएगा। अब ये सल्फर डाइऑक्साइड किस नेचर का होगा, एक्चुअली में एसिडिक नेचर का होगा। क्यों? क्योंकि ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड है। जैसे नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन नॉन मेटल है, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनाएगा। फिलहाल अगर बात करें तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड किस नेचर का होगा, एसिडिक नेचर का होगा। यानी आपने ये भी देखा कि ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड बनाता और नॉन मेटालिक ऑक्साइड आपको पता है कि एसिडिक इन नेचर होता है। नेक्स्ट देख रहे हैं, Nonmetals do not displace hydrogen from acid. और ये देखिए ये वाला भी आपको वही बात बोल रहा है, Nonmetals do not displace hydrogen from water. यानी नॉन मेटल जो है, जैसे नॉन मेटल चाहे वो acid हो, चाहे वो acid हो, चाहे वो वाटर हो, ये दोनों से रिएक्ट नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? देखिए acid में जैसे एच सी एल acid है, इसमें भी हाइड्रोजन प्रेजेंट है। वाटर आपको पता है वाटर का फॉर्मूला, इसमें भी हाइड्रोजन प्रेजेंट है। अब ये दोनों में हाइड्रोजन जो प्रेजेंट है, इस हाइड्रोजन को नॉन मेटल डिस्प्लेस नहीं कर पाता है, इसीलिए क्या इन दोनों से रिएक्शन होगा? नहीं होगा। ये आपको ट्रिक से याद रखने हैं। अब आगे यहाँ से बढ़ जा रहे हैं हम, यहाँ पे देखिए Nonmetals react with Halogen to produce covalent compounds. मैं आपको क्लियर समझाता हूँ हैलोजन होता क्या, पहले ये समझ लेते हैं। हैलोजन मतलब हुआ फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। जहाँ जहाँ ये फैमिली है, मतलब ये जिस फैमिली में बिलोंग करता है उस फैमिली को हैलोजन फैमिली बोला जाता है। यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारा हैलोजन फैमिली में आता है। तो ये क्लोरीन भी उसी में है, तो क्लोरीन हैलोजन फैमिली कहलाएगा। तो ये नॉन मेटल है भी हाइड्रोजन। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन जब क्लोरीन से रिएक्ट करेगा तो हाइड्रो-, हाइड्रोक्लोरिक acid बनेगा, जो कि ये कोवेलेंट कंपाउंड है। वो क्यों? अब ये कोवेलेंट होता क्या है? कोवेलेंट कंपाउंड, जिस कंपाउंड में कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा वो कंपाउंड कोवेलेंट बॉन्ड होगा। अब ये कोवेलेंट बॉन्ड क्या है समझ लेते हैं।
Nonmetal bonding Nonmetal, यानी फिर से मैं बोल रहा हूँ नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच बॉन्ड बनेगा कोवेलेंट बॉन्ड कहलाएगा। अब जो कंपाउंड कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा कोवेलेंट कंपाउंड कहलाएगा। अब आप बात करते हैं एच सी एल में, H C L, H C L में एच भी नॉन मेटल, एच भी नॉन मेटल और क्लोरीन भी नॉन मेटल। आप बताइए इन दोनों के बीच कोवेलेंट बॉन्ड बना है तो कंपाउंड भी कोवेलेंट कंपाउंड कहलाएगा। यानी आपने ये देखा कि नॉन मेटल अगर हैलोजन से रिएक्ट करेगा तो कोवेलेंट कंपाउंड बनाएगा। अब देख लेते हैं इससे रिलेटेड एमसीक्यू, जो कि यहाँ से एमसीक्यू भी आते हैं तो देख लेते हैं। When nonmetals react with water then, अब आपको पता है कि नॉन मेटल्स वाटर से रिएक्ट करेगा ही नहीं, सी नंबर आंसर टिक कर लेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, when nonmetals react with acid then, तो ये नॉन मेटल एसिड से भी रिएक्ट नहीं करता तो सी नंबर आंसर होगा nonmetals do not react with acid. Next question पे चलते हैं, ये क्वेश्चन को स्किप कर लेते हैं, इसको रहने देते हैं अभी। ये क्वेश्चन देखिए, the most abundant Nonmetal in the earth crust. Earth crust मतलब अर्थ पे, इन्वायरमेंट में नहीं। इन्वायरमेंट में तो नॉन मेटल अगर बोलेंगे तो वो नाइट्रोजन होगा, जो कि नाइट्रोजन 78% में प्रेजेंट है, तो वो ऐसा नहीं। अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा नॉन मेटल कौन पाया जाता है, तो वो आपको पता है ऑक्सीजन। अब इसका ट्रिक लगा लेते हैं, ओ सी एल फी, ये ट्रिक है, मैं हिंदी में लिख देता हूँ इसको, ओ सी एल फी, है ना, ओ सी एल फी, इस तरह से आप हिंदी में लिख सकते हैं। तो ये आ है, तो ओ सी एल फी यहाँ से देख सकते हैं कि ओ यहाँ पे है सिलिकॉन है, तब एल्यूमिनियम है, तब आयरन है, यानी ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, उसके बाद सिलिकॉन, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद आयरन। तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है, तो ऑक्सीजन तो है नॉन मेटल, इसलिए आंसर यहाँ पे नॉन मेटल के केस में ऑक्सीजन ही हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछा जाएगा the most abundant metal in the earth crust, तो आपको पता है कि ओ सी एल फी में यहाँ पे देखिए नॉन नॉन मेटल तो यहाँ तक तो दोनों तो मेटल में है नहीं, मेटल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा मेटल एल्युमिनियम पाया जाता है। यहाँ से ट्रिक से आपने बना लिया एल्युमिनियम आंसर होगा। अब आगे यहाँ पे बढ़ रहे हैं कि यहाँ से देख सकते हैं कि find the Nonmetal which exist in a liquid state in a room temperature, यानी रूम टेम्परेचर पे कौन सा नॉन मेटल है जो कि एग्जिस्ट करता है लिक्विड स्टेट में। आपको ये अच्छे से पता है मात्र एक ब्रोमीन ऐसा नॉन मेटल है जो कि लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ रहे हैं, Nonmetal oxide nature is, यानी नॉन मेटालिक ऑक्साइड का नेचर कैसा होता है, जनरली एसिडिक होता है। आगे हम देखेंगे न्यूट्रल भी होता है, तो यहाँ पे जो आंसर होगा ए एंड बी दोनों होगा, क्योंकि आपको, आपको पता है सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड ये न्यूट्रल ऑक्साइड है। अब यहाँ पे न्यूट्रल ऑक्साइड देखिए, यहाँ पे कार्बन नॉन मेटल है, ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड है जो कि ये न्यूट्रल है। और जबकि C O two, C O two के बारे में आपको पता है कि ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड ये भी है जो कि एसिडिक है। तो आपने ये देखा कि नॉन मेटालिक ऑक्साइड एसिडिक भी होता है, न्यूट्रल भी होता है, तो answer both A and B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ रहे हैं, C O two is in nature, तो आपको पता है C O two non metallic oxide है जो कि एसिडिक इन नेचर का होगा। अब आगे यहाँ पे बढ़ रहे हैं, C O is in इन नेचर, तो आपको मैंने अभी बताया कि कार्बन मोनोऑक्साइड न्यूट्रल होता है, तो ये आपको याद रख लेना है। क्यों होता है, नेचर ऑफ ऑक्साइड्स के वीडियो में अच्छे से डिस्कस करेंगे। यहाँ तक मैं आपको रियली में अगर अच्छे से समझ में आ गया होगा तो आप मेरे वीडियो को जहाँ तक हो सके शेयर करें, और आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लें, क्योंकि इतना तक में आपको रियलाइज हो चुका होगा कि यहाँ पे फ़ायदा ही होने वाला है। यहाँ पे लास्ट में मैं यहाँ पे ओ सी एल फी ये ट्रिक था, मैं ये फिर से बता देता हूँ, बहुत कोई नहीं समझे होंगे। ओ सी एल फी ऐसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ रहा है, है ना। यहाँ पे देखेंगे सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन होगा, तब सिलिकॉन होगा, तब एल्यूमिनियम, तब आयरन। यानी ये ये, ये जो ट्रिक है ओ सी एल फी, ये मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट का ट्रिक है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन अगर ये पूछा जाए कि नॉन मेटल में, तो नॉन मेटल में तो ऑक्सीजन देंगे। अगर ये पूछा जाएगा कि मेटल में, तो मेटल में एल्यूमिनियम होगा, है ना। ये पूछा जाएगा कि मेटलॉइड्स में, तो सिलिकॉन हो जाएगा, क्योंकि सिलिकॉन मेटलॉइड्स है। I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। Thank you so much video देखने के लिए।